वेलकम टू फैंटेसी काउंसल बहुत पैसा कमाया IPL में और अभी तो सिर्फ 15 मैचीज हुए है अगर आप चाते हैं इसी तरीके से कमाना तो मैं आपको हमेशा बताता हूँ वीडियो कभी स्किप मत करा करो क्योंकि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कैप्टन वाइस कैप्टन कल ग्रैंड लीग के कौन निकले हैं डीकॉक और पृत्वी शो अगर जिसने वीडियो कल की नहीं देखी वो एक बार दुबारा जाके देख सकता है कि मैंने कैप्टन चॉइस में और वाइस कैप्टन चॉइस में आपको बताया था अपनी टीम में डीकॉक को कैप्टन रखो शो को वाइस कैप्टन बनाओ और ग्रैंड छीतने की पूरी पूरी उमीदे बनाओ तो कल ग्रैंड लीग जीतने वाले मिनी ग्रैंड लीग जीतने वाले काफी सारे fantasy council family members थे जिनोंने पाही है 10-10 र manifested rank Grand League में Top 10 में आना बहुत बड़ी बात होती है Top 5 में उससे भी बड़ी बात होती है फिर कुछ लोग हैं जिन्होंने जीती है Mini Grand League और आया है first rank पर मतलब top 3 ranks में आना और जाधर tough होता है लेकिन जब आपके CVC clear हो तो Mini Grand League में सबसे असान होता है इसलिए मैं आपको कहता हूं वीडियो पूरी देखा करो समझा करो मैं आपको conditions देता हूं कि यह चीज़े करो तभी आप जीत पाओगे वरना आप हमेशा loss में रहोगे यह मैं आपको लिखके दे सकता हूं अगर आप concentrate नहीं करते और वीडियो में आपको ह ले लेना चाहें आप एक करोड मुझे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि कोई भी चैनल वाला है या कोई भी यूट्यूबर या इंफ्लूएंसर आपको grand league की टीम नहीं दे सकता अगर मालो मेरे पास एक करोड की टीम है जिससे मैं डेट करोड जीत सकता हूं first rank लाके वह मैं आ अच्छा combination बना सकता हूं तो वही चीज आपको करनी होती है यह सारे stats जो हम आपके लिए लाते हैं यह सारे इंट्रस्टिंग facts जो हम आपके लिए लाते हैं और खास तोर पे प्लेयर performance pitch report कहां पे match है head to head latest match सारे stats आपके बहुत काम की होते हैं इसलिए मैं आपको बोलता हू और अगर skip करके देखते तो कुछ फायदा नहीं है loss होने के chances बहुत जादा है क्योंकि आपका फिर वही बनता है कुछ लोग होते हैं ऐसे सारे नहीं 100 में से 5-6 लोग ऐसे होते हैं जिनको बस जाएंगे team देखेंगे small league के team grinding में लगा देंगे और बोलेंगे यार एक करोड नहीं जीत पाएं मज़ा नहीं आया तो थोड़ा दिमाग लगाओ क्योंकि आपके लिए फिर fantasy cricket नहीं बनाए सिर्फ लॉस होता रहेगा lifetime विड्रो करना भी सीखो क्योंकि deposit करते रह जाओगे तो बस bank account खाली होगा कभी bank balance नहीं बनेगा इसलिए आज का match बहुत खास रहने प्लेइंग लेवन देखने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं कि आप हमारा टेलिग्राम चैनल जरूर जोइन करें description में आपको उसका link मिल जाएगा वहाँ पर tap करें और वहाँ से सीधा जुड़ जाएए हमारे टेलिग्राम में यहाँ पर आपको सबसे जादा फायदा क्या होगा जैसे खल ललित यादव मैंने आपको बताया था कि अच्छा परफॉर्म कर सकता है और मैंने उसमें एक short video भी डाली थी कि मैं लली त्यादव को ले रहा हूं लूइस को छोड़कर जो मेरे लिए गेम चेंजिंग साबित हुआ जिसने मेरी तिन तिन लाग से उपर विनिंग पहुचाई वो था लली त्यादव और उसने विकेड़ भी किसका लिया एविन लूइस का आप चाहे तो भी बता देता हूं कि भाई खुच सर्च करके मत करना क्योंकि बहुत सारे फेक है आप किसी फेक में जुड़ जाओ यहां पर टैप करो सीधा लैंड करो जॉइन हो चैनल में और अब बात कर लेते हैं टीम की प्लेंग 11 की सबसे पहले देख लेते हैं पंजाब की प्लेंग खास तोर पे किया जाए शुमन गिल और मैठी वेड याद है पिछले मैक्च में हमारा वाइस कैटन था और बहुत यह चीनिंग स्केल के गया था वेड कीपर अच्छा है ओपनिंग अच्छी कर लेता है बीबील में काफी अच्छे स्टैट्स है जिस वजह से वेड के साथ यह स्टिक करेंगे 3D प्लेयर को यह पता नहीं खिलाएंगे या नहीं क्योंकि 3D प्लेयर की अभी कुछ ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं हाई है डेविड मिलर राहुल तेवतिया राहुल तेवतिया से खासी बॉलिंग नहीं करवाई जा रही है जिस वज़े स शामी लॉकी फर्गूसन वरून अरून लॉकी फर्गूसन और मॉहमद शामी ने पिछले मैच में बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी और काफी जादा गुजरात के लिए फायदे मन साबित हुई थी लॉकी फर्गूसन खास थोर पर क्योंकि अच्छे कहां से विकिट ले लेना क्योंकि यह चैंज बहुत जादा जरूरी है ओपनर मयंग अगरवाल और शिकरदवनी रहने वाले हैं अगर मयंग अगरवाल पंजाब के कैप्टन नहीं होते तो हो सकता है कि ओपनिंग में भी चैंज हो जाता हो और मयंग अगरवाल की वापसी हो जाती टीम में से लेकिन अगर हम बात करें, यहाँ पे थोड़ा मामला फसेगा, यहाँ पे अब सबसे वड़ी चीज बताता हूं, क्या है, यह गौर से सुनना, आपके लिए अगर Grand League टीम बना रहे हो, तो आपके लिए उपर से ही बनाना असान हो जाएगा, आप यह मत सोचना, टॉस होने के तो प्लेइंग 11 बहुत क्लियर होनी चाहिए आपकी, वरना कोई फायदा नहीं है, इस चीज का बताने का, वरना मेरे कोई पता है कि कोई भी दूसरी जगे से पढ़के आ सकता है, लेकिन यहाँ पे सुनना भी जरूरी हो जाता है, मैं चाहता हूं जीते जादा से जादा ल लाना है, तो दो बंदों की ही बली चड़ सकती है, तो ओडियन स्मित की या फिर भनुका राजा पाकसा की, लिविंग स्टन की तो यह नहीं चड़ाएंगे, लास्ट मैच में बालिंग से बैटिंग से दोनों से एच्छी परफॉर्मेंस दीती, तो लिविंग स्टन के कम लेकिन जब हम बात करते हैं, भनुका राजा पाकसा की, तो हो सकता है, राजा पाकसा की जगे जोनी बैस्तों को खिलाया जाएं, क्योंकि रिलाइबल सोर्स है, यह यह बंदा काफी ज़्यादा परफॉर्म कर सकता है, कंसिस्टेंस है काफी ज़्यादा, और हमने जो कंसिस देता हूं फिर रह जाएंगे चार बॉलर रबाड़ा अरोड़ा अर्षदीप सिंग राहुल चेहर यह चार होगा पांचवा होगा लियाम लिविंस्टन यहां पर थोड़ी दिक्कत वाली चीज हो सकती है क्योंकि अरोड़ा भी एक नया बॉलर है यहां पर फिफ्ट बॉलि टीम नहीं करेगी लेकिन ज्बैट्सकों को लाने की पूरी कोशिश करेगी यह टीम अब मैं आपको बताता हूँ कि खेलना बल्ले बाजी पर है कल मैं सिफ दो बेट्समें से इतना जादा जीता हूँ वो आपने मेरी चैनल पर विनिंग देखे लिए होगी एकए मैच मैच तो आपको क्यों ना वहां खेलना चाहिए तो यहां पे आपको cashback भी मिल रहा है bonus भी मिल रहा है और मज़े की बात reward program में आप से डिसकस करता हूं आपकी trips भी निकल सकती है आप Europe जाईए आप Thailand में एक बार जा चुका हूं यह trip जीत कही आपने वह भी देखा होगा हमारे इंस्ताग्राम पेज़ पे और साथी साथ बहुत सारी चीज़े हैं जैसे हर लेवल पे एक नया आपको cash reward मिलेगा जो आपके withdraw में मिलेगा मतलब आप उसे withdraw कर सकते है deposit में नहीं मिलेगा कि भाई दूसरे आप क्या करेंगे अब आपको इससे खेलना पड़ेगा तभी पर यहां पर आप easily withdraw भी कर सकते हो अपना जीता हूँ amount तो खेलना कहां पर बल्ले बाजी पर डाउनलोड कहां से करना है यह मैं आपको बता दिता हूं description में आपको बल्ले बाजी का link मिलेगा वहां से आप बल्ले बाजी डाउनलोड कर सकते हैं और मज़ा उठा सकते हैं bonus भ बैटिंग फ्रेंडली सर्फेस तो हर ग्राउंड पर दिया जा रहा है मतलब कि हां ऐसा नहीं है कि बॉलर्स के लिए कुछ खास है अगर हम CPL में देखते तो बालिंग वालों को बहुत होती थी लेकिन जब IPL की बात करते हैं यहां पर थोड़ा बैटिंग फ्रेंडली वि क्योंकि यहां पर चेजिंग असान है सब अभी तक यहीं तो कर रहे हैं टॉस जीतो चेज करो मैच जीतो अभी तक तो यहीं ट्रेंड चल रहा है और पिछले मैच में भी कुछ ऐसा ही रहता आईपेल स्टेट्स की बात करें तो यह ग्राउंड थोड़ा इवन स्टीवन र चाल लेते हैं अगर हम बात करें गुजराट टाइटन्स तो दो मैसे दो मैच जीती हुए है लेकिन पंजाब किंग्स की अगर हम बात करते हैं तो तीन मैसे दो जीती हुए तो अच्छा खासा चल रहे हैं बॉटम फोर में अभी है डेली चेन्नाइज मुंबई और संराइ तो दोनों एक ही प्लेस पे है अगर देखा जाए रेट का ही फरक है बस 0495.238 तो पंजाब की एक सॉलिड बापसी हो सकती है इस वाले मैच में क्योंकि पंजाब की टीम एक स्टॉंग टीम है खास तोर पे जॉनी बैस्तों के एडिशन से ये टीम और मजबूत हो सकती है तो ये रहती है पॉइंट स्टेबल में इन दोनों ही टीम की जगह है अब बात कर लेते हैं इस वीडियो में भी रहने वाला है हमारे 100 लखी विनर्स के लिए एक लाख रुपे का फ्री गिववे सभी के लिए और अगर आपका जवाब सही होता है मैं आपसे पूछूँग जीतना काफी असान है 100 लखी विनर्स को मिलेगा 1000 रुपे का पेटीम कैश आपके पेटीम एकाउंट में लेकिन मैं आपको बता देता हूँ दोनों जवाब सही होना चाहिए आपने पूरी वीडियो देखी होनी चाहिए अगर वीडियो का कोई भी पार्ट आपसे मिस और इतने अच्छे स्टैट्स इतने क्रियेटिव जो हमारे बनाए जाते हैं वो आपके लिए बहुत प्लीजिंग होते होंगे अच्छे लगते होंगे ये भी मैं जानता हूँ तो उसके लिए भी आप लाइक कर दिया करो और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूले अगर आपका पहला जवाब सही है तब देखेंगे आपके दूसरे सवाल का जवाब सही है या नहीं फिर हम उस पर बात करेंगे अब हम चलते हैं और देखते हैं फेंटेसी आंसल की प्लेयर्स जो आपको ग्रैंड लीग जीताएंगे कल देखी होगी तो समझ जाओगे क्य क्यूं ग्रैंड लीग जीतने वाले हमारे बंदे थे कैप्टन हमारा बताया हुआ टीक कॉपक्टन हमारा बताया हुआ प्रित्वी शौ इतना असान होता है जाली जीतना बस वीडियो देख रही तो होता है अब बात करते हैं पहले प्लेयर हार्दिक पांडिया को तो त्रू अपने टाइम पर बैटिंग करके आया है अपने टाइम पर करके आया है तो अर्दिक पांडिया हमारी टीम के लिए बहुत जरूरी ऑप्षन है दो मैच में 64 रन है एक विकेट है इस मैच में विकेट लेने के ज़्यादा चांस इस तब बनते हैं जब जीटी पहले सबसे क्लीन और सबसे बेस्टिंग है इंडियन बैट्समेंट की IPL में जो मैंने देखी है 27 का स्ट्राइक रेट है चार फिफ्टी और तर्तालिस विकेट जिसमें तीन विकेट बीस रन देके हाइस तो एक अच्छी परफॉर्मेंस एक अच्छे प्लेयर है हार्दिक लिस्ट में आना बहुत बड़ी बात है लेकिन अपनी ओल्ड फ्रेंचाइजी के अगेंस खेलना जहां पर आपको मेहंग अगरवाल देखने को मिल रहे हैं और काफी सारी है होता है ना एक बाई अपना इंतकाम बाली बात आ जाती है कि मैं पहले यहां खेलता था और आज इनके अगेंस खेल रहा हूं यारी दोस्ती एक जगह है पहले विकेट्स लेना जरूरी है तो मुहमद शामी अगर गुजरात पहले बॉलिंग कर रहे है तो बहुत इंपोर्टेंट प्लेयर है 79 मैचेज में 84 विकेट्स है 15 रंदे के 3 विकेट हाइएस्ट तो अभी तक बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस मौहमद शामी की पूरे IPL में फिर बात आती है कगी सो रबाड़ा की कगी सो रबाड़ा की अगर हम बात करें पिछले दो मैच कुछ खास नहीं गए क्योंकि दो मैच में दो ही विकेट है 37 रन है यह ज्यादा खास चीज है कि दो मैच में 37 रन ऑल्मोस्ट 19 की अवरेज से बैटिंग करना एक ऐसे बंदे चार विकेट 20 की अवरेज मतलब हर 20 रन देके विकेट लेना और चार विकेट चार बार ले रखें तो बहुत अच्छी अवरेज है फिर बात करते हैं राहुल चेहर की अगर पंजाब पहले बॉलिंग कर रही है तो काफी जादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि राहुल चेह राहुल चेहर के बन जाते हैं इस पूरे थुरू आउट अभी यह तीन मैच की बात करें तो तीन मैच में 12 रन है छे विकेट है बेस्ट है 25 रन देके तीन विकेट अच्छी फॉर्म है मैच स्प्लेट 45 इनिंग स्प्लेट 44 विकेट उडन चास बेस्ट 27 रन देके 4 एक बार लिए अगर हम अगले की ब्लेयर पे नजर डाले तो वह है आर के वीजन भी बता जेता हूं मैं क्या है पंजाब का मिडल और भी ज्यादा सॉलिड नहीं है उसमें शारुक खान है और जॉनी बैस तो खेल रहे है तो बनू का राजा पाक्सा कि अगर बाहर जाते त वन डाउन टॉप थ्री तो अच्छा है पंजाब का लेकिन मिडल और में थोड़ी दिक्कत आ जाते है फिर चाहें वो उडियंस में थी क्यों ना हो अगर खिलते हैं तो राशित खान के दो मैच में अभी तक दो विकेट है तो जैसन नाम है वैसी अभी तक परफॉर्मेंस और थोड़ा जल्दी जलदी बढ़ा है व्लोग आ इसे कमा रहे हैं और सब को कब आ रहे हैं तो मैं आपको क्याल को मुश्किल हमारा मतलब बैटिंग करे हार्दिक पांडिया एक अच्छी चोईस है हमारे कैप्टन के लिए शिकर धवन जब चेस करने जा रहा हो पंजाब तो बहुत ही अच्छा उप्शन है हमारे लिए सी के लिए रबाड़ा सी आपको सिर्फ जब ट्राई करना है जब पंजाब पहले बॉलिंग करें तो काफी अच्छा उप्शन है रबाड़ा बहुत अच्छे विकेट लेने के चांसिस है वाइस कैप्टन चॉइस सुनते जाना कब कब लॉकी फर्गूसन राशित खान मुहम शामी भी काफी अच्छा उप्शन है तो आप कर किया सकते हो जैसे मानलों चेस करने जारी है पंजाब की टीम एक उप्शन यह लेकर चलना है तो क्या पता हम अपना धवन और इन दोनों को सी वी सी रखें यह चीज जो होती है यह बहुत काम की होती है क्योंकि यहां पे न थोड़ा शुमन गिल के लिए मुश्किल हो जाता है लेकिन 40-50 मानना शुमन गिल के लिए काफी असान है लेकिन उस पे सी वी सी डिसाइड नहीं होते हैं 40-50 कब डिसाइड होते हैं जब एक बंदा असी प्लस पॉइंट दे के जा रहा हो तभी ग्रैंड लीग में सी वी सी अब मैच होगा ना फाइनल की रात जैसे आपका खतम हो जाएगा आपका मूड भी खतम हो जाएगा कि यार एक भी ग्रैंड लीग नी जीत पाया एक भी मिनी ग्रैंड लीग नी जीत पाया इसलिए मैं आपको कहता हूं थोड़ा सोच समझ के बनाओ आठ रद्द लगाओ यह वाले कॉंबिनेशन ट्राइए करो कल जिस बंदों ने करे हैं ना सीविसी शौ और डीकॉक को बहुत फायदा कमाया है पिचतर पिचतर आयार रुपए वह ऐसे जीत के लेगा मिनी ग्रैंड लीग में और लगा है कितने दो सुनिन यानवे रुपे तो यह चीज अपने क्या है विकेट लेके गया अब बात कर लेते हैं हम यहां पर धवन वर्सिज राशित खान पैतिस बॉल चौतिस रन तीन बार विकेट तो आप देख सकते हो राशित खान का दवन के अगेंस काफी अच्छा रिकॉर्ड है लेकिन सेम जो रिकॉर्ड आता है लौकी फर्यू सामने आते क्योंकि यहां पर विकेट लेना असान हो जाता है जब भी लौकी फर्यूशन की स्पीड गेम में आती है फिर अगर हम बात करें मयंग का गरवाल वर्सिज राशिक खान राशिक खान के पूरी बंजाब की टीम के अगेंस रिकॉर्ड अच्छे हैं अगर देखो होगे लियाम लिविंस्टन 46 बॉल सततर रन तो मारा तो है लेकिन तीन बार विकेट भी दिया है राशिक खान को अपना तो यह चीज जो होती है ना बहुत इंपोर्टेंट होती है आपको हमेशा सुननी चाहिए आप देखते हैं रबाला वर्सिस गुजरात में क्या इंट मतलब 50 के स्ट्राइक रेट से बांध के भी रखा हुआ है और डिस्मिस भी करा है तो यह बड़े इंट्रस्टिंग फैक्ट्स है जो आपको ग्रैंड लीग में जीतने में बहुत हेल्प कर सकते हैं यह चीज आप दियान रखना अब बात कर लेते हैं हमारी स्मॉल लीग की टीम की कुछ ऐसी रहती है मेरी स्मॉल लीग की डीम जिसमें कीपर है वेड शुम्मन गिल है मयंका गरवाल है शिकर धवन है हार्दिक पांडियान लियाम लिविंस्टन यह है मेरी टीम में राहुल चैर राशित खान लॉकी फर्गूसन रबाडा मॉहमद शमी अब आप द पांडिया क्योंकि चार ओवर सेकेंड डाउन बैटिंग इससे चाहां मिलेगा मुझे स्मॉल लीग के लिए स्मॉल लीग का कैप्टन है अर्दिक पांडियान रखना बहुत दिमाग से पैदल लोग क्या करेंगे यही चीज बनाके डाल देंगे उसमें ग्रैंड लीग में यह टीम है यह हमारी हो गई लीग की फिर ना वो पता है क्या करते हैं उड़न चास रुपिया लगाया हूं पचास रुपिया वापिस आया है मेरा एक करोड़ तुम दोगे क्या अब मत करा करो यह स्मॉल लीग की है स्मॉल इससे जाधा क्या लिखू यार स्मॉल लोग भी स्मॉल लीग यह होता है ठीक है तो अब आप यह लगाओ स्मॉल लीग में बल्लेवाजी पे खेलो मज़ेदार है और विड्रॉल भी ऐसे हो जाएगा आपका कोई टेंशन वाली बात भी नहीं है आप दूसरे सवाल की बात कर लेते हैं शिकरदवन किते पॉइंट्स दे सक है इसको ध्यान से पढ़ो और मतलब होता है या तो ग्यारा या तो खेये होगा छोबिस दिखाल बहुत तो बीस आपको सवालं के चबाप सही हुए ऐसे स्लो मैच के बाद टैक कर दो हमें इंस्पाग्राम पे हमारी टीम आपको अप्रोच करेगा यह जार रुपे पेटीम केश आपके अकाउंट में पहुंच जाएगा यह होता है फ्री गीववे कंप्लीट और सब्सक्राइब करना ना बुले यार बिलकुल मत भूलना एक सब्सक्राइब करना और अब होती है हमारी कंप्लीट वीडियो जिसमें आपको बहुत सारी चीजे बताइए अगर किसी को एव ग्रेंड लीक की समन नहीं आ रही है किया स्ट्रेटिजी बनाए तो ग्रेंड लीक की मैंने एक वीडियो बना रखिये है आप जाओ ड्र cupcake कैसे जीते वह पाच स्ट्रेटजी इस टूर्ण्में ए फॉलो करो ग्रेंड लीग आपकी बन सकती है वहां से क्यो ठीक है वहां से केलो आप ग्रेंड ली और उसमें सारी स्ट्रेटेजी आपको समझ भी आ जाएगी बहुत क्लियर मैंने एक्जामपल्स के साथ समझाई हुई है वो देखना ना भूले और अब भी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाए व